हेलो बेटा, सिक्स्थ साइंस कोचिंग क्लास में हमने फिजिक्स का सेकंड चैप्टर रीड कर लिया बेटा, और अब हम कर रहे हैं उसका बुक वर्क। ठीक है, बुक वर्क में आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर लिए दोनों क्लासेस में, level one and level two question answer. ठीक है बेटा, सभी बच्चों ने अपने बुक वर्क वो फिल कर लिया होगा, पेंसिल की हेल्प से सभी अपना बुक वर्क वो साथ साथ फिल करते चलेंगे। ठीक है, आज की क्लास में हम करते हैं फिल इन द ब्लैंक्स। ठीक है, देखो स्टार्ट करते हैं, पहला देखते हैं, shadow is formed when light is obstructed by an object. ठीक है, जब कोई बाधित करता है, यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर लाइट को बाधित कर लेता है, उसको रोक लेता है, तो क्या बनती है बेटा? शैडो, परछाई बनती है। ठीक है, और पीक्यू ऑब्जेक्ट लाइट को रोक लेगा, उसमें से लाइट पास नहीं होगी, तो क्या बन जाएगी उसकी? शैडो बन जाएगी, परछाई बन जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बुक ओपेक्यू है तो ट्रेसिंग पेपर क्या है बेटा? ट्रांसलूसेंट, जिसमें से धुंधला दिखाई देगा। थर्ड देखते हैं, in a plane mirror the image is found within the mirror. जब आप मिरर में अपनी जो इमेज है वो देखते हो तो किसके अंदर बनती है बेटा? वो with in the mirror, mirror के अंदर ही बनती है। And not on a screen, एक स्क्रीन पे कभी भी नहीं बनती। ठीक है, an image is a reflection of light. जो भी हम तस्वीर बनती हुई देखते हैं वो क्या है? लाइट का रिफ्लेक्शन है। A luminous objects emit lights of its own. ठीक है, लुमिनियस बॉडी या लुमिनियस ऑब्जेक्ट क्या करता है? अपनी खुद की लाइट, अपनी खुद की रोशनी है एमिट करता है, बाहर निकालता है। जैसे आपका बल्ब है, ट्यूबलाइट है, कैंडल है, ये सब क्या है? लुमिनियस है। आप बुक है, स्टोन है, ये सब क्या हो जाएंगे बेटा? नॉन लुमिनियस, जिनका कोई अपना प्रकाश नहीं, कोई अपनी लाइट नहीं है। ठीक है, सिक्स देखते हैं, if the distance between pin hole and the screen is increase the size of the image formed by pinhole camera also increases. ठीक है, अगर पिन होल और स्क्रीन के बीच की जो डिस्टेंस है उसको इमेज इंक्रीज कर दिया जाए तो जो इमेज की साइज है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, the image formed by pinhole camera are inverted. मैंने आपको बोर्ड पे समझा था कैसी इमेज बनती है बेटा, उल्टी इमेज बनती है, inverted. In reflection the direction of light changes. जब रिफ्लेक्शन होता है तो डायरेक्ट लाइट का जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाता है, इनकी लाइट टकरा के अलग अलग डायरेक्शन में चली जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, when the moon is in the umbral region total lunar eclipse occurs. ठीक है, जब मून क्या है अम्ब्रा रीजन में है, तो अम्ब्रा का मतलब मैंने क्या बताया था, कंप्लीट डार्कनेस, तो क्या हो जाएगा आपका कंप्लीट इलिप्स दिखाई देगा, यानी कि total lunar eclipse. When the moon lies in the penumbra region, जब पनम्ब्रा रीजन में होगा तो क्या होगा, पार्शियल डार्कनेस, यानी कि धुंधला। ठीक है, तो पार्शियल लूनार इलिप्स अकर्स। ठीक है, मैंने आपको डिफरेंस था वो बता दिया था, अम्ब्रा यानी कि कंप्लीट डार्कनेस एंड पनम्ब्रा यानी कि शेडेड डार्कनेस, पार्शियल डार्कनेस, धुंधला जब दिखाई दे। ठीक है, नेक्स्ट देखो the dark part of the shadow that receives no light from the source is called umbra जो डार्क पार्ट है उसको हम क्या बोलेंगे? अम्ब्रा जहाँ पे लाइट का कोई भी हिस्सा, कोई भी पार्ट है वो रिसीव नहीं होता, वहाँ तक नहीं पहुँचता, उसको हम बोलते हैं अम्ब्रा रीजन ठीक है? तो ये हो गए आपके fill in the blanks next चलते हैं अपने ट्रू फॉल्स पे, ठीक है? जो स्टेटमेंट राइट है उसके लिए हम ट्रू बोलेंगे और जो स्टेटमेंट रॉन्ग है उसके लिए हम क्या बोलेंगे? फॉल्स स्टेटमेंट ठीक है? देखो पहला देखते हैं lunar eclipse occurs once a month क्या बोला गया है? Lunar eclipse occurs on once a month तो क्या हो जाएगा? फॉल्स महीने में एक बार थोड़े ना होता है बेटा, ठीक है? खगोलीय घटनाएँ होती है, पता नहीं कब हो जाए, ठीक है? महीने में एक बार नहीं होता। नेक्स्ट देखो dull surface also refract like a mirror ठीक है? तो आपको पता है बेटा, एक आपके सामने मिरर है, जब मिरर से लाइट टकराएगी तो बाउंस हो जाएगी, लेकिन एक दूसरा उसी के कंपैरिजन में आप लकड़ी का टुकड़ा रखो तो क्या उस पर लाइट टकरा के आपको उसकी इमेज दिखाई देगी या रिफ्लेक्शन है वो यहाँ पे होता है? नहीं होता। तो हम क्या बोलेंगे? रफ सरफेस है, डल सरफेस है, वो रिफ्लेक्शन नहीं शो करता, तो फुल स्टेटमेंट हो जाएगा ये। नेक्स्ट देखो the object around us interact differently with the light जो हमारे चारों तरफ जो ऑब्जेक्ट है वो अलग अलग तरीके से क्या करते हैं, लाइट के साथ इंटरेक्ट करते हैं, इनकी लाइट के साथ रिलेशनशिप है वो दिखाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो a pin hole camera can be use to get image of the sun and brightly lit objects ठीक है। जो दूर दराज जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं या फिर सन है उसकी इमेज हम आसानी से पिन होल कैमरा की हेल्प से देख सकते हैं, तो ट्रू है ये, मैंने आपको ट्री वाला एग्जाम्पल इसके लिए बताया था। नेक्स्ट देखो images are very similar to shadow, false हो जाएगा, ठीक है। इमेज और शैडो में क्या है, वो डिफरेंस है। इमेज कभी भी स्क्रीन पे नहीं मिलती, ठीक है। दूसरा आपकी जो क्या है शैडो है वो हमें स्क्रीन पे मिलती है, ठीक है। दूसरा चेंजेस क्या है इमेज और शैडो में, मैंने आपको डिफरेंस अच्छे से समझाए थे बेटा। कलर का शैडो ऑलवेज कैसी रहेगी बेटा, ब्लैक कलर की, और इमेज जैसे आप खुद हो वैसी इमेज आप आपने कलरफुल कपड़े पहने तो आप इमेज भी कैसे देख पाओगे, कलरफुल इमेज देख पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं artificial source of light is always non luminous in nature, false बोल देंगे क्योंकि आर्टिफिशियल अभी मैंने बताया बल्ब ट्यूबलाइट ये क्या है, लुमिनियस है, इनका लाइट देते हैं ये, ठीक है, तो फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा। Human eye acts very much like a pin hole camera, true, ठीक है। जो ह्यूमन आई है रिफ्लेक्शन दिखाती है तो वो बहुत ज़्यादा क्या करती है, पिन होल कैमरा की तरह ही काम करती है। नेक्स्ट देखते हैं moon is luminous because it is natural source of light. Moon कैसा है बेटा, लुमिनियस है, क्योंकि क्या है, नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट है, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। मून क्या है, नॉन लुमिनियस, उसकी खुद की कोई लाइट नहीं है, ठीक है, वो सन की लाइट से क्या करता है, ब्राइट दिखाई देता है, तो हम क्या बोल देंगे, फॉल्स स्टेटमेंट, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं नाइन्थ पे, electric bulb is an example of artificial luminous object. जो इलेक्ट्रिक बल्ब है वो क्या है, आर्टिफिशियल लुमिनियस ऑब्जेक्ट है, तो ये ट्रू हो जाएगा। लुमिनियस तो है लेकिन कैसा है बेटा, वो आर्टिफिशियल यानी कि मैन मेड है। अगर यहाँ पे सन होता तो क्या होता, ये यहाँ पे नेचुरल लुमिनियस ऑब्जेक्ट, ठीक है बेटा। आर्टिफिशियल और नेचुरल दो तरह की, जो मैन मेड है उनको हम आर्टिफिशियल बोलेंगे, जो नेचर ने हमें दिए हैं वो क्या है, नेचुरल।
नेक्स्ट आता है without a screen a shadow can not be formed एक स्क्रीन के बिना एक परछाई नहीं बन सकती। तो स्टेटमेंट क्या है? ट्रू है, आपको बहुत अच्छे से तीन चार क्लासेस में मैंने इसको बार बार आपको समझा दिया है। अगर स्क्रीन नहीं होगा तो शैडो नहीं बनेगी, यानी कि परछाई है वो बनेगी नहीं, ठीक है? अब देखो मेरा हैंड है, ठीक है, ये क्या होगा? ओपेक ऑब्जेक्ट जो बुक है वो स्क्रीन है। ठीक है? तो अब क्या नहीं है यहाँ पे? लाइट का सोर्स है, उसकी देखो ये जहाँ मेरी उंगलियों के नीचे क्या बन रही है? शैडो बन रही है। तो स्क्रीन का होना ज़रूरी है। अगर स्क्रीन नहीं होगा तो शैडो फॉर्म नहीं होगी। ठीक है बेटा? तो यहाँ तक का बुक वर्क आपने आज की क्लास में करना है। इससे आगे का बेटा हम अपनी नेक्स्ट क्लास में करते हैं। नेक्स्ट आते हैं अपने मैच द फॉलोइंग है, असर्शन रीजन है, कंप्रीहेंशन है, वो हम अपनी नेक्स्ट क्लासेज में करेंगे। तो यहाँ तक का सभी बच्चे पेंसिल की हेल्प से फिल कर लेंगे और साथ साथ इनको रीड करेंगे।